हैं budget की तरफ। कल आने वाला है budget और अलग अलग सेक्टर की ढेर सारी उम्मीदें हैं। आइए आज आपको बताएँ auto sector क्या चाहता है इस budget से। तैयार है Kushal Gupta बताने के लिए। कुशल बताएँ।
बिल्कुल सर, पिछले साल भी इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर बड़ी थीम बनती हुई नजर आई थी, तो वो तो फोकस में रहेगा ही। और इससे जुड़े हुए आप देखिए यहाँ पर जो ईवी के साथ साथ जो फ्लेक्स फ्यूल है, जिसको लेकर हम एथेनॉल ब्लेंडिंग की हम बार बार ही बात करते हुए जा रहे हैं, तो फ्लेक्स फ्यूल को अडॉप्शन उसका बढ़ाने के लिए और कौन-कौन से नए रिफॉर्म्स आ सकते हैं उस पर हमारी नजर रहेगी। उसके साथ साथ ईवी चार्जिंग इंफ्रा, इसको लेकर भी अब सरकार बहुत ज्यादा सक्रिय होती हुई दिख रही है, जिसमें नए पॉलिसी इंसेंटिव्स आने की भी घोषणा लगाकर चल रहे हैं। तो अगर ऐसा होता है तो काफी सारी जो ईवी चार्जिंग इंफ्रा में कंपनियां हैं, जैसे कि टाटा पावर, बीएचएल, ये सब स्टॉक्स को आपको अच्छे एक्शन में देखने को मिल सकते हैं। पर साथ साथ आपको यह भी ध्यान रखना है कि जो auto कंपोनेंट एक्सपोर्ट की बात बार बार आ रही है, जो हम मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की बात कर रहे हैं, तो auto कंपोनेंट एक्सपोर्ट को लेकर अगर बड़े इंसेंटिव्स आते हैं तो यहाँ पर जितनी भी auto कंपनियां हैं जिनका एक्सपोर्ट्स कारोबार काफी बड़ा है, वहां से अच्छे शेयर ऑफ रेवेन्यू आते हैं, उन पर, उन, उन पर आपको नजर रखनी है, क्योंकि यहाँ पर ये एक बड़े बेनिफिशियरी कल के सत्र में हो सकते हैं। साथ ही घरेलू स्तर पर जो ज्यादा उत्पादन बढ़ाने की बात है, लोकल लेवल पर मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने की बात है, इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर तो हम ऑलरेडी फोकस में है ही सरकार, पर साथ ही अब auto को लेकर भी बड़ा फोकस बनता हुआ जा रहा है। तो आप तमिलनाडु जैसे क्षेत्र में आप देखिए किस तरह का एक्सपेंशन हो रहा है auto कंपोनेंट और साथ ही auto ओईएम्स का, तो यहाँ पर एक फोकस है। और लार्जली जो ईवी को लेकर जो मैंने आपको बातें कही, जहां पर फ्लेक्स फ्यूल अडॉप्शन ये हो सकता है कि इस बारी का क्रक्स हो auto sector expectations।
हम्म इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर काफी कुछ एक्शन हो सकता है। जरा एक बार budget में आज auto sector को लेकर अविनाश सर आपसे भी राय लेना चाहता हूं, क्योंकि आप auto sector को काफी क्लोजली ट्रैक करते हैं। ईवी बनाने में जो कारोबार करने वाली कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा है, उस पर आपका हमेशा से स्ट्रॉन्ग बाय रिकमेंडेशन रहा है। बताएँ सर, इस सेक्टर को लेकर क्या व्यू बनाना चाहिए budget के लिहाज से?
अनिल जी, मुझे लग रहा है आपने सही कहा कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे और ग्रीन एनर्जी पे बहुत ज़्यादा फोकस रहेगा। मेरे ख्याल से गवर्नमेंट भी चाह रही है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और जो एथेनॉल बेस्ड इंजन्स है वहां पे कोई ना कोई बड़े अनाउंसमेंट्स आने की उम्मीद है। नितिन गडकरी जी ने कहा है कि वो एथेनॉल इंजन्स का you know काफी पॉजिटिवली you know view देख रहे हैं। तो ऐसा कुछ अगर budget में अनाउंस होता है तो मेरे ख्याल से auto sector के लिए थोड़ा सा और एक री रेटिंग का you know एक पोटेंशियल रहता रहेगा। मेरे ख्याल से डेफिनेटली कमर्शियल व्हीकल्स पे, उसके बाद पैसेंजर कार्स पे अगर कोई ना कोई you know incentives आता है रॉ मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से या you know taxation के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंडस्ट्री एक्सपेक्ट कर रही है, तो डेफिनेटली इसमें और तेजी बनेगी। बट ओवरऑल मुझे लग रहा है कि auto sector में सबसे बड़ा जो ट्रिगर है वो बेसिकली इंपोर्टेड कंपोनेंट्स का जो अगर ड्यूटी स्ट्रक्चर थोड़ा सा फेवरेबल होता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए अभी भी करीबन 70-80% जो कंपोनेंट्स बनते हैं वो सब इंपोर्टेड होते हैं। तो यहाँ पे अगर कोई बेनिफिट्स आता है तो डेफिनेटली auto sector को फायदा होगा। तो नेट नेट आई थिंक ये सारे एक्सपेक्टेशंस है जो मुझे लग रहा है कि पॉसिबली इंडस्ट्री एक्सपेक्ट कर रही है। So let us wait and watch कल के budget के लिए।
ओके, तो auto sector के लिए काफी कुछ अच्छा होने की उम्मीद आप कर सकते हैं इस।